जिम्मेदार अधिकारियों की अनदेखी के चलते ताज को काला दाग लगाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी जा रही है। मंगलवार देर रात ताजमहल के पास कूड़े के ढेर में लगी आग के धुएं से ताजमहल आंखों से ओझल हो गया। इससे पूर्व में भी कूड़े के ढेर में आग लगाकर ताजमहल को नुकसान पहुंचाया जा चुका है, लेकिन जिम्मेदार अधिकारियों का इस ओर कोई ध्यान नहीं है। ताजमहल के पूर्वी गेट पर दशहरा घाट के निकट अराजक तत्वों द्वारा कूड़े के ढेर में आग लगा दी गई। आसपास के लोगों का कहना है कि शराब पीने वाले अराजक तत्वों ने यहां पर जानबूझकर आग लगाने का आरोप लगाते हुए वीडियो वायरल किए हैं। बताया जा रहा है कि ताजमहल से दशहरा घाट रोड पर झाड़ियों में आसपास के गाँव के अराजक तत्व रोजाना अड्डा बनाकर शराब पार्टी करते हैं और आए दिन कूड़े में आग लगा देते हैं। इससे ताजमहल को काफी नुकसान पहुंचता है। आग की सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के साथ आग पर काबू पाया। मामले की जानकारी के बाद एसीपी ताज सुरक्षा ने ड्यूटी पर तैनात पुलिसकर्मियों को गश्त और अराजक तत्वों के खिलाफ कार्यवाही के आदेश दिए हैं। हालांकि दशहरा घाट, नगला पैमा बैरियर और ताजमहल के गेट पर 24 घंटे पुलिस का पहरा होने के बाद ऐसा होना पुलिस की शैली पर सवाल उठा रहा है। Sea News के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।